गुड मॉर्निंग स्टूडेंस, इरो जु मनमू पाडु दाम अने पाटमनी नेच कुन्दम मदटी पाटमू अम्मा, अम्मा याने मा मा सबी बिना मा के हम इस दुनिया में नहीं आ सकते मा हमारी भगवान है, उनी होने हमें इस दुनिया में लाया है लायी है और हम इस दुनिया को देख सकते है अम्मा वंटी दैव मूले ने ले दू, अम्मा को ये दी सरिकाने का दू अम्मा, अम्मा, अम्मा अम्मा चूपु चल्लना, अम्मा चेई चल्लना, अन्तु लेने प्रेम पंचु, अम्मा मनसु चल्लना अम्मा को दंडम पेडिते अंता सुभमे, अम्मा दीवे नलु उन्टे अन्नी टाजयमे, अम्मा अम्मा, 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 अम्मा इयक कुण्टे मनकु जन्म उन्न दा, अम्मा चेयक कुण्टे मनकु बतुकु उन्न दा, अम्मा तोडु उन्टे प्रती रोजु पंडगे, अम्मा नु पट्टिंचु कोकप, बतिकु ना दंडगे, अम्मा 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 वंडी दैवमु लेने लेदू मा भगवान समान है अम्मा कु एदी सरिकाने कादू मा से हम कुछ भी तुल्ना नहीं कर सकते हैं मा उतनी महान है अम्मा चूपु चल्लना अम्मा चेही चल्लना मा हमेशा हमें प्यार से देखती है मा हमें हमेशा हमारे सहायता करती है अंतुलेनी प्रेम पंचु अम्म मनसु चल्लना मा हमेशा हमें प्यार करती है वही मा है वह हमेशा हमारी अच्छा बुराई की ध्यान रखती है हमेशा हमे मा को नमस्कार करकर उनकी आशिर्वाद लेकर हम कारी पर चले जाएं तब हमें सब कार्य शुब ही शुब हमारे जीवन में मिलेगा मा के आशिर्वाद से ही हम हर एक कार्य में विकास को प्राप्त करेंगे बिना मा के आशिर्वाद के हम दुनिया में इस दुनिया में कुछ नहीं प्राप्त कर सकते अम्मा ये कुंटे मनकु जन्म उन्न दा बिना मा के हम इस दुनिया में जन्म ले सकते हैं नहीं माने हमें इस दुनिया को दिखाया है तो यहां पर मा ही हमारी भगवान है मा का आशिर्वाद लेना हमारा कर्तव्य है मा को हमें हमेशा वंदना करनी चाहिए अम्मा चेय कुण्टे मनकु बतकु उन्न दा मा बिना मा के हम जन्म नहीं ले सकते मा हमारे भगवान समान है मा हमें खाना किलाती है हमारा जीवन सुखमाई करती है मा हमेशा हमारे साथ ही रहती है जब भी मा हमारे साथ रहती है समझे कि हमारे जीवन त्योहार उनसे भरा हुआ है हमेशा त्योहार मनाते हैं क्यों क्योंकि हम अपने मा के साथ रहते हैं अगर हम अपने मा को उनकी ध्यान नहीं रखे उनके बारे में हम नहीं सोचे तो हमारा जीवन व्यर्त है हम जीवन जी कर भी मुरुत्यू को समान है, मुरुत्यू के समान है, हम मनिश्य नहीं है, अगर हम हमारे मा की ध्यान नहीं रहेंगे, उनका आशिरवाद नहीं लेंगे, उनका समान नहीं करेंगे, तो हमारा जीवन व्यर्त है तो बच्चों मैं आशा करती हूँ कि आपको यह पाण समझ में आया हो धन्यवाद